दोस्तों ये वीडियो भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस वीडियो में आपको कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें बताने वाला हूँ जिनके बारे में आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इससे पहले वाला जो वीडियो था उसमें भी मैंने आपको कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई थी कि आपकी कॉइन की वैल्यू कम हो रही है, आपके कॉइन कम नहीं हो रहे हैं, इसलिए आपको पैनिक नहीं होना चाहिए और लॉसेज को देखकर परेशान नहीं होना चाहिए। ये सब कुछ टेम्परेरी है, थोड़े टाइम बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा और सिचुएशन नॉर्मल हो जाएगी, इसलिए आप परेशान न होकर पेशेंस रखिए। और उस वीडियो में मैंने आपको ये भी बताया था कि आप अपनी प्राइस को एवरेज कैसे कर सकते हैं, जिसकी मदद से आप अपने लॉसेज को फटाफट कम कर सकते हैं। अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो जाके देख सकते हैं, इससे जस्ट नीचे वाला वीडियो है। और इस वीडियो को आप प्लीज़, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, बिना स्किप के एंड तक ज़रूर देखना, आपके बहुत काम का है। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो उसको भी ज्वाइन कर लीजिए, उसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। तो दोस्तों बिना देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले पॉइंट की बात करते हैं, वो ये है कि आने वाले जो 2-3 दिन हैं वो डिसाइड करेंगे कि अब प्राइसेज ऊपर जाएगी या फिर नीचे आएगी। इस तरीके से जो मार्केट गिर रहा है, फ्लक्चुएट हो रहा है, अगर ये थोड़े दिन तक ऐसे ही चलता रहा तो फिर डाउन ट्रेंड आ जाएगा। मैं खुद ये नहीं चाहता हूँ कि डाउन ट्रेंड आए, मैं तो यही चाहता हूँ कि अप ट्रेंड आए। लेकिन अप ट्रेंड आने के लिए बिटकॉइन की प्राइस को $45,000 तक जाना होगा या इससे ऊपर जाना होगा, तब ये अप ट्रेंड आ सकता है। फिर हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि अब बिटकॉइन की प्राइस और भी ऊपर जा सकती है और ये सब कुछ मार्केट रिकवर हो जाएगा। लेकिन अगर ऐसा नहीं हुआ, बिटकॉइन की प्राइस इसी तरीके से फ्लक्चुएट करती रही तो फिर डाउन ट्रेंड आ सकता है। मैं आपको डराने के लिए ऐसा नहीं बोल रहा हूँ। और एक यहाँ पे चिंता करने का एक पॉइंट ये भी हो जाता है कि बिटकॉइन की डोमिनेंस बढ़ रही है। जब भी बिटकॉइन की डोमिनेंस बढ़ती है तो Alts नीचे आ जाते हैं और बिटकॉइन की डोमिनेंस लगातार बढ़ती जा रही है तो Alts नीचे आते जाएंगे। अभी जो आपको 40% 50% का लॉस हो रहा है, इससे भी ज़्यादा आपको लॉस हो सकता है। तो मैं आपको ये पैनिक करने के लिए नहीं बता रहा हूँ, मैं आपको अवेयर कर रहा हूँ। आपको कुछ भी हो जाए आपको अपने कॉइन्स को सेल नहीं करना है। आगे के जो भी चीज़ें होंगी हम साथ हैंडल करेंगे। मैं आपको बहुत सारी स्ट्रेटेजी वगैरह ये जो भी है मैं खुद पर्सनली यूज़ करूँगा, मैं आपको बता दूंगा। लेकिन बस आपको एक काम करना होगा, आपको किसी भी हालत में सेल नहीं करना है, भले मार्केट कितना ही नीचे आ जाए, बिटकॉइन की डोमिनेंस भले कितनी भी ऊपर चली जाए, अगर Alts नीचे आ जाते हैं तो आपको डर के सेल नहीं करना है। मैं कल वाला वीडियो इसीलिए बनाया था कि आपके कॉइन की वैल्यू डाउन हो रही है, कॉइन थोड़ी कम हो रहे हैं, इसको रिकवर करने का ऑप्शन है, मैं आपको बता दूंगा, हम आपके साथ हैं। तो यहाँ पे टेंशन लेने की बात नहीं है, बस आपको पेशेंस रखना है और काम डाउन होना है। क्योंकि ज़्यादातर जो लोग हैं, जो हो सकता है मैनिपुलेशन अभी भी हो रहा हो, ये जानबूझकर ऐसा कर रहे हो लोग कि आपको किसी भी तरीके से फांसा जाए, बार बार मार्केट को गिराया जाए, नीचे लाया जाए, ताकि आप डर के कैसे भी सेल कर दें। उनका मकसद ही यही है। लेकिन आपको डट के रहना है, सेल नहीं करना है, बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना है। मैं आपको कब से बोल रहा हूँ, आपको पैनिक नहीं होना है। तो दोस्तों सिचुएशन जैसे भी हो आपको डरना नहीं है, भले मार्केट कितना भी नीचे आ जाए आपको डट कर रहना है। ये मार्केट को जो मैनिपुलेट करने वाले हैं, मार्केट को ये हिला रहे हैं, जो भी है, ये सब छोड़ के चले जाएंगे, आपके साथ कोई खड़ा नहीं रहेगा। हम आपके साथ खड़े हैं, आपका साथ देंगे, हम जो डिसीजन लेंगे आपको वही आपको बताएंगे।
तो इसलिए आप परेशान मत होइए। आपको जो लॉस हो रहा है हमको भी हो रहा है, हम भी आपकी तरह नॉर्मल ही है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि आपको तो यूट्यूब से कमाई हो रही है, आपको तो ये हो रहा है, आपका ये है, हम भी नॉर्मल ट्रेडर हैं। हम कोई भगवान नहीं है कि हमारे कहने से मार्केट ऐसे चला जाएगा, हमारे कहने से मार्केट गिर जाएगा। हमने थोड़ी गिराया मार्केट। मार्केट किसी के बस में नहीं है, ना आपके बस में ना मेरे बस में। लेकिन मार्केट जिस तरीके से रिएक्ट करता है, वहाँ पे हम क्या डिसीजन लेते हैं वो हम पे डिपेंड करता है। तो हम आपको कोई गलती करने से बचा रहे हैं तो वो इम्पोर्टेंट है, आपको हमारी भी बात सुननी चाहिए। हम कोई गलत इन्फॉर्मेशन तो दे रहे नहीं आपको। यहाँ पे यूट्यूब पे बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं जो आपको अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, उनकी आपको रेस्पेक्ट करना चाहिए। वो आपके लिए इतना टाइम निकालते हैं, आपके लिए कंटेंट बनाते हैं, हम ऐसे थोड़ी मेहनत कर रहे हैं। अब कुछ भाई ऐसे बोलते हैं तो आप तो पैसों के लिए कर रहे हैं, तो भाई पैसे हर चीज़ के लिए मैटर नहीं करते हैं, पैसे एक सर्टेन पॉइंट तक ही रहते हैं। अगर आप बताओ, अगर वीडियो बनाना इतना आसान है तो आप क्यों नहीं बनाते? अगर हम आपको कुछ वैल्यूबल नॉलेज दे रहे हैं तो वो भी तो इंपॉर्टेंट है ना। ऐसे ही वीडियो नहीं बन जाते हैं, आप खुद एक बार ट्राई करके देख लेना। तो यहाँ पे ये बात आती है कि आपको जो भी अच्छी इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं यूट्यूबर, उनकी बात सुनिए, वो आपका बुरा नहीं चाहते हैं। हम कभी ऐसा थोड़ी चाहते कि आपको लॉस हो। जब भी कोई ऐसी सिचुएशन होती है हम आपके साथ खड़े रहते हैं। तो इसलिए आप थोड़ा समझिए, मार्केट में जो भी हो रहा है आपको पैनिक ना होने के बजाय पेशेंस रखिए। आधे लोग तो यहाँ पे मार्केट के क्रैश होने के कारण बहुत ज़्यादा पैनिक हो गए हैं। वो तो उल्टा सीधा जाके बोल रहे हैं यूट्यूबर्स को कि तूने ये करा दिया, तूने वो करा दिया। भाई किसी ने कोई नहीं कराया, मार्केट किसी के हाथ में नहीं है। बस मैं इतना बता सकता हूँ कि आगे जो भी होगा, कुछ भी होता है, भले मार्केट कितना ही नीचे आ जाए, हम आपके साथ हैं। जो भी होगा हम आपको बता देंगे, हम जो खुद पर्सनली यूज करेंगे आपको भी वही सजेस्ट करेंगे, और जितना हो सकता है आपका लॉसेज कम कराने की पूरी कोशिश करेंगे। ऐसा नहीं है कि हम ऐसे भाग जाएंगे, ऐसा कर देंगे। यूट्यूबर्स आपके लिए इतना डेडिकेट हैं, आप सोच नहीं सकते हैं। मैं हर कोई यूट्यूबर की बात नहीं कर रहा हूँ, कोई तो ऐसे भी वीडियो बना रहे हैं कुछ भी ऐसे ही, लेकिन आपको जो रियल ऑथेंटिक वैल्यूएबल नॉलेज दे रहा है उसकी बात सुनिए, वो आपको इस सिचुएशन में हेल्प कर सकता है। नहीं तो यहाँ पे मार्केट तो किसी के हाथ में है ही नहीं, आप जो करो वो करो, आपकी मर्जी है, लेकिन आपको गलत डिसीजन लेने से बचा सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे अब जो भी होगा 2-3 दिन का बहुत इंपॉर्टेंट टाइम है। अभी जो मार्केट ऊपर जाए या नहीं जाए, जैसा भी होगा, मेरे को पर्सनली ऐसा लग रहा है कि यहाँ से मार्केट बहुत पंप करेगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा डिप में आ गया मार्केट। को लग रहा होगा इससे यहाँ से नीचे भी जा सकता है, जा सकता है, लेकिन यहाँ से ऊपर जाने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। ये जो मैनिपुलेटर है मार्केट के, वो जानबूझकर बार बार मार्केट को गिरा रहे हैं ताकि लोग पैनिक होके सेल करें। उनका मकसद ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को यहाँ पैनिक करा जाए। जब इनका ये मकसद कंप्लीट होगा, मार्केट एक बार थोड़ा स्टेबल होगा, मार्केट पंप करने लग जाएगा। और रही बात Alts की कि आपको बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा है, तो बस यहाँ पे एक बार जब बिटकॉइन की प्राइस 45,000 डॉलर तक या इससे ऊपर चली जाती है तो सब कुछ चीज़ें नॉर्मल होने लग जाएगी। तो यहाँ पे थोड़ा काम डाउन रहिए। मेरी आपसे बस यही रिक्वेस्ट है कि परेशान ना होके थोड़ा चिल कीजिए।
यहाँ पे बार बार मार्केट को देखेंगे कि यार मेरे को इतना लॉस हो रहा है, मेरे को ये हो रहा है, तो बहुत पैनिक हो जाएंगे। आपको किसी भी हालत में सेल नहीं करना है। मैं बार बार आपको इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अगर आप मान लो आप सेल कर देते हैं तो फिर आपके पास कोई ऑप्शन ही नहीं रहता है, आपको फिर लॉस को ही रिकवर करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। अभी यहाँ पे ये थोड़ी हो गया कि यहाँ पे डाउन ट्रेंड आ गया है, ऐसा किसने बोल दिया कि अभी डाउन ट्रेंड आ गया है, अभी कंफर्म नहीं है। जब डाउन ट्रेंड आ जाएगा तब हम डिसीजन लेंगे, जब मैं आपको बताऊंगा, मैं जो खुद पर्सनली करूंगा वो चीज़ें करना तब लाजमी है। अभी इस टाइम ये नहीं है कि बस जो आया मन में कर रहे हैं या फिर किसी को जाके गालियाँ बक रहे हैं, किसी को ये बोल रहे हैं तेरी वजह से वो हो गया। जब पैसे कमाने की बात आती है दोस्तों तब तो तुम्हारी एप्रिसिएशन कितनी ज़्यादा आ जाती है कि वाह तुम्हारी वजह से ये, तुम्हारी वजह से वो, लेकिन लॉस आते ही आपके तो बात करने के तरीके बदल जाते हैं। इसलिए मैं तो यही बोल रहा हूँ, हम आपकी हेल्प करने के लिए हैं, ना कि आपका बुरा चाहने के लिए। इस चीज़ को अगर समझ पा रहे हैं तो समझिए, हम आपकी हेल्प करने के लिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आगे भी आपको इसी तरीके से अच्छे अच्छे वीडियो मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट है तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके बता दीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.